वेल कम बैक टू से आगर हुरा आज की आपको फोटो का यह भी मेरा है कि के सकते हैं सो देख सकते हैं अब मेरी नॉर्मली फोटो कैसे और रिट वार्ड कैसे हो चुकितने दुशचिकल तो आप अपने फोटो डिटिंग स्टाट करने से पहले पने फेसको करें और के देटिं तो सबसे पहले हम आजाएंगा लाइट रूम में तो लाइट रूम में अपनी फोटो को एड़ करेंगे और किस तरीके से सारे एफेक्ट्स और कलरेडिंग कैसे करने हैं वो मैं बता देता हूं तो अलग अलग फोटो की हिसाब से होता तो मेरे हिसाब से कि अपनी आपकी फोटो में दो ही कलर होने चीए तो देखें मैं अपने सारे यह ओटो पर क्लिक कर दूँआ तो आप अपनी नॉर्मली सेट कर सकते हैं तो मैं कलर यहां पर देख लिए ग्रीन हटा रहा हूं की सेटिंग कर रहा हूं तो आप बिल्कुल वैसे नॉर्मली इसको स्लो करके देख सकते हैं तो चलिए मैं जैसे जैसे मैं कर रहा हूं यह परपल वाली जैसे यह वाला कलर रहे गया तो मैं इसको थोड़ा से अजश्मेंट कर देता क्योंकि मेरे शेर्ट में जो इसमें थोड़ा सा कलर आ जाएगा बहुत ही बैटर वाला देखे मेरी यलो टाइप है तो यह लो कलर आ जाएगा तो हां यह टेस्टर को हम डाल देंगे कुछ थोड़ा सा और इसको डाल लेंगे को 10% कर देंगे अब जो विगनेट है वो हमारा साइडों में से ब्लैक बन लाता है तो देखे कितना बढ़िया लग रहा एक फुल करना ठीक है बहुत ही बैटर लग रही है भी अब सबसे में बात है कि पिक के अंदर क्या खासियत आनी चीए कि बहुत ही रियास्टिक लग अब आप देख सकते हैं अच्छे से अडियोट हो सकते हैं आपको दिखा जिता हुए जूम करते हैं तो एक खतरना को यह ऐसा लगता है कि जैसे आपने लैप्टॉप में यह फोटो शॉप में एडिट कर रहे हो तो ठीक है ऐसी कलर ग्रेडिंग कर रहे हो और यह जो मेरा इसमें जा गाप को सरकल थोड़ा सा डालेना था कि पीछे से लाइट आई जैसे मैं सूरज टाप की लाइट डालता हूं यहां से एक्षपोडर रूडा दूँगा और यहां से शेडोस और थोड़ा सा ब्लैक्स ठीक है तो देखिए वहां से वाइट बना चुका है यहां स यह साब से तो वहीं अच्छा लगा जिसके फिछे से येलो कलर हो तो इसलिए मैं इसे साबसे कलर डुडा ग्रेटिंग करें तो आप भी कर सकते हैं मैं प्रिशेट भी दिछा और आप आप भी फूट रिडिंग ऐसी कर गडर हो बोजो भी करने तो मिलते हैं नेक शुडश and love you all.